Hello everyone, I am Sarvesh Verma and I am from Jaipur. मैं एक singer songwriter हूँ। तो ये वीडियो मैं बना रहा हूँ Pavan Goswami sir को thank you बोलने के लिए। आ, तो एक बात आपको बताता हूँ कि जब उन दिनों मैं टूटा फूटा guitar बजाया करता था, सीख ही रहा था, तो भटकते भटकते मैं लीडिंग नोट music Academy चला गया और वहाँ पे मेरी मुलाकात Pavan Goswami sir से हुई और उस दिन के बाद से मेरा guitar में और इंटरेस्ट बढ़ गया, उसको प्ले करने में मुझे और मज़ा आने लग गए, क्योंकि जब आपके रूट्स स्ट्रॉन्ग हो जाती है, आपका बेस स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तो जब आप खुद से गाने निकालने लगते हो तो वो खुशी अलग ही होती है। तो बहुत सारे ऐसे अलग अलग एक्सपीरियंसेस हैं, एक दो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि जब Jaipur में music इन पार्क का चलन कल्चर स्टार्ट हुआ तो सारे music Academy के स्टूडेंट्स वहाँ जाकर प्ले करते थे, पवन सर भी हमारे साथ खड़े रहते थे, तो बहुत मज़ा आया करता था, बहुत पब्लिक हमारे साथ गा रही है। और एक और किस्सा था कि वर्ल्ड music डे पर महाराणा प्रताप ऑडिटोरियम में, मतलब ये एक एनुअल फंक्शन की तरह होता था हम सभी लोगों के लिए, एक डेढ़ महीने तक इसकी तैयारी ज़ोर शोर पे चलती थी सभी अकेडमी के स्टूडेंट्स। तो सभी स्टूडेंट्स ने मिलकर हम सबने दो गाने तैयार करे थे, रॉक ऑन एंड पिछले सात दिनों में। तो ये दो पहले गाने जब मैंने guitar बजाते बजाते पहली बार लाइव गाए बैंड के साथ, पीछे ड्रमर है, बेस गिटारिस्ट है, तो बैंड का जो फील होता है, ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था। तो जब ख़त्म हुआ तो लोगों ने बहुत अप्रिशिएट करा और जब मैंने पूरा कॉन्फिडेंट के कॉन्फिडेंस के सामने, जब ऑडियंस के सामने गाया, तो मुझे लगा कि यार इसको तो आगे बढ़ा सकते हैं, इसमें मज़ा आ रहा है। तो इसमें और सीखना स्टार्ट कर दिया मैंने guitar भी, और धीरे धीरे वोकल्स पर भी मैं प्रैक्टिस करता गया करता गया। तो आज मैं फुल टाइम म्यूजिशियन हूँ और इस सभी का श्रेय जाता है लीडिंग नोट Music Academy और Pavan Goswami sir को। अगर मुझे वो माहौल नहीं मिलता ना, माहौल से याद आया कि वो जब शाम ढल रही होती थी तो क्लास के बाहर जो छत थी, रूफटॉप पे हम सभी स्टूडेंट्स प्रैक्टिस करने लग जाया करते थे और ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और guitar की जो मधुर ध्वनि निकल ध्वनि निकल रही है, तो वो बहुत अलग ही एक्सपीरियंस था हम सब के लिए। मैं आज भी मिस करता हूँ वो चीज़ें सर। तो thank you so much sir, वो चीज़ें हम सबको प्रोवाइड करने के लिए, हमें इतना सिखाने के लिए, मुझे इतना सिखाने के लिए, क्योंकि हमें इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो हमारा एक ग्रुप बन गया था। आज वो सभी फुल टाइम म्यूजिशियन है। अमित भैया हो गए, चिन्मय हो गया, और भी दो तीन है, मैं हो गया, गौतम हो गया। तो वो यादें मेरे लिए बहुत खूबसूरत यादें। तो thank you so much sir, thank you.